क्या MadhyaPradesh, Chhattisgarh और Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी को हार का डर सता रहा है? वो Rajasthan जिसके बारे में कहा जा रहा था कि इस बार रिवायत के मुताबिक सत्ता भाजपा के पास जानी तय है, उस Rajasthan में भी मुकाबला जो है वो कांटे वाला हो गया है। और सबसे बड़ी बात, आखिर वोटिंग से पहले भाजपा इतनी बौखलाई हुई क्यों दिखाई दे रही है दोस्तों?
वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। न्यूज़ चक्र, खबर की गहराइयों को टटोलता।
दोस्तों, ये वीडियो Congress की नेता SupriyaShrinate ने अपने Twitter टाइमलाइन पर पेश किया था आज से दो दिन पहले। कायदे से इस पर शो मुझे दो दिन पहले करना चाहिए था, मगर मुझे यह लगा कि भारतीय जनता पार्टी इस वीडियो का खंडन करेगी, यह कहकर कि यह झूठा वीडियो है या फिर इसका फैक्ट चेक होगा कि यह वीडियो सही नहीं है। वीडियो क्या है मैं आपको बताता हूं। जैसा कि SupriyaShrinate के आप Twitter टाइमलाइन पर देख सकते हैं, प्रत्याशी Amit Shah से कह रहे हैं, गहलोत और पायलट की बुराई मत करना, जनता नाराज हो जाएगी। अब ये वीडियो मैं चाहता हूं आप सुने और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूं।
सरकार की बुराई करो गहलोत गहलोत और पायलट की बुराई करो तुम भविष्य भी भविष्य से दोनों बहुत गहलोत जी की मत नाम अपने सरकार की करो बुराई।
हैं? हैं?
दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि मेरे मंच पर मैं कभी भी कोई ऐसी जानकारी पेश नहीं करता हूं जिसकी पुष्टि ना हो, और अगर गलती से कभी कोई जानकारी चली भी जाती है तो मैंने हमेशा उसके लिए खेद व्यक्त किया है। यह वीडियो दो दिन पुराना है और मैंने उम्मीद की थी कि भारतीय जनता पार्टी इसका खंडन करेगी, मगर अब तक कोई खंडन नहीं किया है। आखिर क्या वजह है? प्रत्याशी Amit Shah से क्यों कह रहे हैं कि गहलोत और पायलट की बुराई मत करो? तो इसका आसान सा जवाब यह है दोस्तों कि मुख्यमंत्री Ashok Gehlot की जो योजनाएँ हैं उनका असर जबरदस्त पड़ा है लोगों पर। उनके खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी लगातार कन्हैया लाल के मुद्दे का जिक्र कर रही है, माहौल को भड़का रही है, भड़काऊ बयान दे रही है। और प्रधानमंत्री ने तो और कई लक्ष्मण रेखाएँ लांघ ली। याद कीजिएगा दोस्तों, उन्होंने तो MadhyaPradesh में एक चुनावी सभा में यह तक कह दिया था कि Congress को फांसी लगा दो।
अब वो स्वर्गीय राजेश पायलट का जिक्र कर रहे हैं। उनके बेटे Sachin Pilot और स्वर्गीय राजेश पायलट के जरिए Congress पर निशाना साध रहे हैं। सुनिए उन्होंने क्या कहा था और फिर उस पर वो कैसे रक्षात्मक मुद्रा में आते हैं।
राजेश पायलट जी को लेकर Congress बयान जारी कर रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, लेकिन मेरे असली सवालों के जवाब नहीं दे रही है। Congress पूरी ताकत से झूठ बोल रही है कि Congress के शाही परिवार ने राजेश पायलट का कभी अपमान नहीं किया। अरे जो सवाल मैं उठाता हूं उसके जवाब दो ना।
बात वहां नहीं रुकती। वो Sachin Pilot राजेश पायलट के जरिए गुर्जर वोट को भी साधने की कोशिश कर रहे हैं। वो ये बार बार कह रहे हैं कि गुज्जरों का किस तरह से अपमान हुआ है और इसके लिए वो सीधे तौर पर Congress पर हमला बोल रहे हैं। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
गुजरों का जितना अपमान Congress ने किया है ये Rajasthan की पहली पीढ़ी ने भी देखा है और आज की पीढ़ी भी देख रही है।
कहने का अर्थ यह है दोस्तों कि मुद्दों पर चुनाव नहीं होगा, भड़काऊ मुद्दों पर चुनाव होगा। भड़काया जाएगा, लगातार भड़काया जाएगा और इसकी मैं मिसाल आगे आपको पेश करने वाला हूं। मगर जो वीडियो मैंने आपको सबसे पहले बताया उसका जवाब नहीं दिया जाएगा। बहरहाल प्रधानमंत्री ने जो कहा उसका जवाब Sachin Pilot ने दिया है। आपकी स्क्रीन पर उनका बयान। मैंने प्रधानमंत्री NarendraModi जी का बयान सुना जो तथ्यों से बहुत दूर है। हकीकत यह है कि स्वर्गीय पायलट साहब इंदिरा गांधी जी से प्रेरित होकर जन सेवा के लिए Congress में आए थे। उन्होंने लंबे समय तक जनता की सेवा की और आजीवन सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। जहां तक मेरी बात है तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी को मेरे वर्तमान और भविष्य की चिंता नहीं करनी चाहिए। इसकी चिंता मेरी पार्टी और जनता करेगी। सोनिया गांधी जी, राहुल जी और प्रियंका जी के साथ हमारा पुराना रिश्ता है। यह रिश्ता दिल का है, इसमें किसी और को बयान देने की जरूरत नहीं है। हम सभी साथ मिलकर पार्टी को मजबूत करने के लिए काम कर रहे हैं। पायलट आगे कहते हैं, सच्चाई यह है कि BJP के पास देश के लिए कोई रोड मैप नहीं है, कोई योजनाएं नहीं है। इसीलिए प्रधानमंत्री जरूरी मुद्दों से जनता का ध्यान भटकाने के लिए ऐसे तथ्यहीन बयान दे रहे हैं। दोस्तों, प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूं। मुद्दे से जैसे भड़काया जा रहा है उसकी मिसाल मैं आपके सामने और पेश करूंगा। आपको समझना पड़ेगा कि लड़ाई पूर्वी Rajasthan की है। पिछली बार इसी पूर्वी Rajasthan की उनतालीस यानी 39 सीट्स में से Congress को 35 सीटें मिली थी। ये गुर्जरों के बाहुल वाला इलाका है, उनकी ताकत वाला इलाका है। ये वो इलाका है जहां Sachin Pilot ताकतवर हैं। भारतीय जनता पार्टी पुरजोर कोशिश कर रही है, क्योंकि पिछली बार उनतालीस में से Congress को जानते हैं कितनी सीटें मिली थी? 35 सीटें।
अब भाजपा यह कोशिश कर रही है कि किसी तरह से गुर्जरों के नाम पर जो है माहौल को भड़काया जाए, माहौल में गर्मी पैदा की जाए, और यही वजह है कि Sachin Pilot और राजेश पायलट को लेकर नाम लिया जा रहा है। मगर आपके जहन में सवाल होगा कि प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं उसका असर जमीनी तौर पर क्या पड़ रहा है। तो मैं आपको बतलाना चाहूँगा दोस्तों, दैनिक भास्कर के हिसाब से दो तरह के फीडबैक मिल रहे हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसको लेकर ग्राउंड पर हमें दो फीडबैक मिले। पहला कि Sachin Pilot के साथ जो अन्याय हुआ उसे लेकर एक वर्ग के मन में बदले की ललक दिख रही है। दूसरा यह कि भाजपा ने जबरदस्ती राजेश पायलट और Sachin Pilot को लेकर गलत किया, इससे समाज में नाराजगी हो गई है। 24 घंटे पहले भाजपा और Congress ने राजनीतिक फायदा लेने के लिए पायलट का इस्तेमाल तो कर लिया, लेकिन जनता किस पक्ष में फैसला देती है यह देखना होगा। हालाँकि इतना तय है कि Congress यहाँ 2018 जैसा संभवतः प्रदर्शन नहीं कर पाए। पूर्व Rajasthan की ये सीटें बहुत कुछ तय करेंगी। यही वजह है कि प्रधानमंत्री बार-बार गुर्जर वाला मुद्दा उठा रहे हैं, Sachin Pilot वाला मुद्दा उठा रहे हैं, और साथ ही मारवाड़ इलाके जहाँ पर अमूमन राष्ट्रवाद और हिंदुत्व की गूंज सुनाई देती है, उस इलाके के लिए पार्टी के नेता भड़काऊ बयान दे रहे हैं। मसलन किरोड़ी लाल मीना, उनका यह बयान देखिए आपके स्क्रीन पर, कितना भड़काऊ है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तस्वीर का इस्तेमाल किया जा रहा है जहाँ एक व्यक्ति जो है कन्हैया लाल को मार रहा है फरसे से। और यहाँ पर किरोड़ी लाल मीना क्या कह रहे हैं, 25 नवंबर को Rajasthan में आपका वोट कन्हैया लाल को इंसाफ दिलाने के लिए होना चाहिए। कन्हैया लाल को मुआवजा दिया Ashok Gehlot सरकार ने, और जिन दो आतंकवादियों ने हमारे कन्हैया लाल को मौत के घाट उतारा था वो दो आतंकवादी जेल में हैं। फिर भी भाजपा ऐसे भड़काऊ बयान दे रही है। मसलन भाजपा के विवादास्पद प्रवक्ता गौरव भाटिया, इन्होंने एक सिलाई मशीन दिखाई है जिसमें से खून बह रहा है। अब आप इन दोनों बयानों को देखो, किरोड़ी लाल मीना जो कह रहे हैं और गौरव भाटिया जो कह रहे हैं, दोनों बयान भड़काऊ हैं, मगर साहब मजाल है चुनाव आयोग कोई एक्शन ले। गौरव भाटिया क्या कह रहे हैं देखिए, गहलोत सरकार में हिंदू होने की सजा कन्हैया लाल ने पाई, ईमानदारी से जो काम करता था सिलाई। हमारे भाई कन्हैया का सर तन से जुदा कर दिया दरिंदों ने Rajasthan में। उसका कसूर सिर्फ इतना था कि वो हिंदू था। यही वजह है दोस्तों, हिंदुत्व को भड़काने की कोशिश लगातार भाजपा कर रही है। इसीलिए बार-बार चाहे मुख्यमंत्री आदित्यनाथ हों, Amit Shah हों, कन्हैया लाल का मुद्दा उठा रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि Ashok Gehlot की नीतियों का जवाब इनके पास नहीं है।
यही वजह है कि वो हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, भड़काऊ बयान दे रहे हैं। इसके अलावा इनके पास कोई चारा नहीं है दोस्तों। जैसा मैंने आपको बताया, मारवाड़ पे खास तौर से फोकस किया जा रहा है और मारवाड़ से ही Ashok Gehlot भी हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं, Ashok Gehlot की सीट में करीब ढाई फीसदी मतदान कम हुआ है। अब इसका अर्थ क्या हुआ? जब मतदान कम होता है तो अक्सर यह माना जाता है कि जो सत्ता पक्ष है उसे फायदा हो रहा है, क्योंकि इसका अर्थ क्या हुआ कि जो विरोधी पक्ष के समर्थक हैं वो बाहर नहीं आते। सत्ता पक्ष के खिलाफ वोट करने के लिए उनके पास पर्याप्त वजह नहीं होती। वोट प्रतिशत को लेकर क्या खेल है उसकी भी मैं चर्चा करूंगा, मगर सबसे पहले दोस्तों मारवाड़ की कौन से चेहरे हैं? दैनिक भास्कर के मुताबिक Ashok Gehlot तो हैं ही, दिव्या मदेरना है, ज्योति मिर्धा हैं और महंत प्रतापपुरी हैं। खबर क्या कहती है? मुख्यमंत्री Ashok Gehlot इसी इलाके से आते हैं। मारवाड़ में शामिल जोधपुर, पाली, जालोर, सिरोही, जैसलमेर, बाड़मेर और नागौर की 43 सीटों पर इस बार मुकाबला फंस गया है। यह इलाका राष्ट्रवाद और हिंदुत्व के रंग में इस बार ज्यादा ही रंगा आ रहा है। इससे भी खतरनाक स्थिति निर्दलियों की बनी हुई है। यहां हालात काफी बदले हुए हैं, लेकिन कुछ सीटों पर पहली बार रोचक हालात बने हुए हैं। अभी Congress के पास 22 और भाजपा के पास 16 सीटें हैं, यानी कि पिछली बार भी यहां पर भाजपा का प्रदर्शन इतना बुरा नहीं था। एक को 22 मिली थी, एक को 16। और वोट प्रतिशत दोस्तों पिछली बार के मुताबिक इस बार वोट प्रतिशत बढ़ गया है और दोनों ही पार्टियां जीत का दावा कर रही हैं। भाजपा तो कह रही है कि भाई वोट प्रतिशत बढ़ गया इसलिए जनता सामने आई और उसने वोट किया, मगर Congress ये उम्मीद कर रही है कि जो अंडर करंट है, यानी कि सतह के नीचे जो सरगर्मी है, चर्चाएं हैं, Ashok Gehlot की जो योजनाएं हैं, वो पार्टी को फायदा और पहुंचा सकती हैं। आपको क्या लगता है, आप में से जो लोग Rajasthan में हैं? बहरहाल बढ़े हुए वोट प्रतिशत को लेकर दैनिक भास्कर क्या कहता है, मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं दोस्तों। दूसरा, बड़े नेताओं के सीटों पर वोटिंग प्रतिशत बढ़ने के दो संकेत हैं। या तो इतना मतदान उन्हें हराने के लिए हुआ या जिताने के लिए। गहलोत की सरदारपुरा सीट पर मतदान 2.59% तक घटा है। इसका असर जीत हार के मार्जिन पर नजर आएगा। Congress नेता गोविंद सिंह डोटासरा, शांति धारीवाल, अशोक चांदना की सीटों पर मतदान के रुझान टक्कर वाले रहे हैं। यहां का परिणाम कुछ भी हो सकता है। भाजपा में भी राजेंद्र राठौर, वासुदेव देवनानी, सतीश पुनिया और नरपत सिंह राजवी जैसे नेताओं के परिणाम भी स्पष्ट नहीं कहे जा सकते।
Congress का फोकस साफ है। Congress मुद्दों पर चुनाव लड़ रही है, योजनाओं पर चुनाव लड़ रही है, मगर दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी जानती है कि आखिरी कुछ लम्हे थे, इसीलिए सांप्रदायिक माहौल भड़काओ। उन्हें लगता है कि इन आखिरी मौकों पर सांप्रदायिक माहौल भड़काकर उन्हें वोट्स मिल जाएंगे। और हमने MadhyaPradesh में भी देखा, Chhattisgarh में भी देखा और Rajasthan में भी देख रहे हैं। यह ना भूलें, तेलंगाना में जो चुनाव है उसके बारे में भी क्या कहा था हेमंत बिस्व शर्मा ने कि अगर हम वहां सत्ता में आ गए तो हैदराबाद का नाम बदल के कुछ ही मिनटों में हम भाग्यनगर कर देंगे। यानी कि वहां पर भी नाम बदलो खेल चल रहा है। मुद्दों की बात मत करो, वही भड़काऊ मुद्दे, हिंदू मुस्लिम मुद्दे, वही उसकी बात करो। और जाहिर सी बात है दोस्तों, Congress जैसे जो दल हैं उनके सामने यह बहुत बड़ी चुनौती है। तो मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा TejasviYadav का वो बयान जिसमें TejasviYadav ने जनता से कहा था कि तुम्हें हिंदू मुस्लिम चाहिए या नौकरियां चाहिए। Rahul Gandhi ने भी यही बात कही थी कि आपको हिंदू मुस्लिम पर बात करनी है या मुद्दों पर, नौकरियों पर बात करनी है। विपक्ष को अपना खेल ऐसे लड़ना पड़ेगा, उसे बतलाना पड़ेगा कि जब हिंदू मुस्लिम की बात होगी, भड़काऊ मुद्दों की बात होगी, तो समाज सिर्फ अराजकता की तरफ बढ़ेगा, शांति की बात नहीं होगी। और यही विपक्ष का भाजपा के खिलाफ कारगर हथियार हो सकता है। अगर, और यह बहुत बड़ा अगर है, क्योंकि मैं भी एक अरसे से मान रहा था कि Ashok Gehlot का सुपड़ा साफ हो जाएगा, हो भी सकता है, कोई मना नहीं कर रहा हूं मैं, मगर अगर Ashok Gehlot रिवायत बदल देते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, लोकसभा चुनावों के लिए एक उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी कि धार्मिक मुद्दे, भड़काऊ मुद्दे जो हैं वो काम नहीं आने वाले हैं। भूल जाइए BJP क्या कर रही है, इनका जो पूरा पालतू मीडिया है, उन्होंने भी कन्हैया लाल को लेकर भड़काऊ कार्यक्रम किए, भड़काऊ बयान दिए, क्योंकि वो जानते हैं कि पार्टी विशेष की सेवा करनी है, इसलिए भड़काऊ बातें करो। क्योंकि इनके पालतू पत्रकार जो हैं वो भी नीतियों पर बात नहीं कर सकते, मुद्दों पर सवाल नहीं कर सकते, ये सिर्फ और सिर्फ भड़काऊ बातें कर सकते हैं जो ठीक नहीं है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत, नमस्कार।